नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम लिखे पत्र का जवाब Bharatiya Janata Party के अध्यक्ष jp nadda की ओर से दिया गया है। नड्डा ने अपने पत्र में कहा कि राहुल ने बार बार PM Modi का अपमान किया है, यहां तक कि सोनिया गांधी ने PM Modi के लिए मौत का सौदागर शब्द का इस्तेमाल किया। इससे पहले खड़गे ने PM Modi को लिखे पत्र में केंद्रीय मंत्री रवनीत बिट्टू समेत उन कई नेताओं के खिलाफ कार्रवाई करने की बात की जिन्होंने rahul gandhi के खिलाफ आपत्तिजनक एवं हिंसक बयान दिए हैं। bjp के अध्यक्ष jp nadda ने अपने पत्र में खड़गे को जवाब देते हुए कहा कि आपकी ओर से कही गई बातें यथार्थ और सत्य से कोसों दूर हैं। ऐसा लगता है कि अपने पत्र में आप rahul gandhi समेत अपने नेताओं की करतूतों को या तो भूल गए हैं या फिर जानबूझकर नजरअंदाज किया है। इसीलिए इस मामले में मुझे लगा कि उन बातों को विस्तार के साथ आपके संज्ञान में लाया जाना चाहिए। नड्डा ने अपने जवाब में कहा कि आपकी ओर से भेजे गए पत्र में जिस तरीके से rahul gandhi को लेकर बात की गई है, इसीलिए मैं उसी से अपनी बात शुरू करूंगा। जिस व्यक्ति का इतिहास ही देश के पीएम समेत पूरे ओबीसी समुदाय को चोर कहकर गाली देने का रहा है, PM Modi के लिए अत्यंत अमर्यादित शब्दों का प्रयोग करने का रहा हो, जिसने संसद में प्रधानमंत्री को डंडे से पीटने की बात कही हो, जिसकी भ्रष्ट मानसिकता से पूरा देश वाकिफ हो, उन rahul gandhi को सही ठहराने की कोशिश आप किस मजबूरी के तहत कर रहे हैं। इससे पहले congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने एक दिन पहले मंगलवार को PM Modi नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर अनुरोध किया था कि केंद्रीय मंत्री रवनीत बिट्टू समेत उन सभी नेताओं के खिलाफ कानूनी कार्यवाही की जाए। इन नेताओं ने Lok Sabha में विपक्ष के नेता rahul gandhi के खिलाफ आपत्तिजनक और हिंसक बयान दिए हैं। खड़गे ने PM Modi को उनके जन्मदिन पर लिखे पत्र में उन्हें बधाई देने के साथ ही केंद्रीय मंत्री बिट्टू और सत्ता पक्ष के कुछ अन्य नेताओं की ओर से rahul gandhi को लेकर दिए गए बयानों का उल्लेख किया और कहा कि यह सब कुछ भविष्य के लिए घातक है। खड़गे ने अपने पत्र में आगे कहा कि सबसे पहले मैं आपको जन्मदिन की हार्दिक बधाई देता हूं, फिर ऐसे मुद्दे पर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं जो सीधे लोकतंत्र और संविधान से जुड़े हुए हैं। Lok Sabha में विपक्ष के नेता rahul gandhi के खिलाफ लगातार बेहद आपत्तिजनक, हिंसक और अशिष्ट बयानों का सिलसिला चल रहा है। भविष्य के लिए ये सब घातक है।